जनसंख्या संगठन, दोस्तों हम इसमें चर्चा करेंगे पार्ट तीन जनसंख्या संगठन की। जनसंख्या संगठन का मतलब ये है, जैसे कि हमने जनसंख्या वितरण में पढ़ा था कि विश्व में जो जनसंख्या है वो किस क्षेत्र में कितनी है, कहाँ अधिक है, किस क्षेत्रों में कम है, तो उसके बारे में हमने पढ़ा था। <clears throat> जनसंख्या संगठन में पढ़ते हैं वो जो जनसंख्या होती है उसके अंदर जो लोग होते हैं उनको हम अलग अलग आधार पर कैसे बांट सकते हैं, उनकी विशेषताओं के आधार पर हम कैसे कैसे उनको अलग कर सकते हैं। तो कैसे करते हैं, आयु के आधार पर हम करते हैं, यानी कि एक से नौ साल के बीच के कितने बच्चे हैं, नौ से चौदह साल के कितने बच्चे हैं, चौदह से पैंतीस साल के कितने लोग हैं, पैंतीस से साठ साल के कितने हैं, साठ साल से अधिक कितने हैं, इस आधार पर हम अलग अलग करते हैं। जो जनसंख्या जब गिनी जाती है तो हम इस तरह से करते हैं। उसके बाद लिंग के आधार पर हम करते हैं, यानी कि स्त्री कितने हैं, पुरुष कितने हैं। फिर व्यवसाय के आधार पर करते हैं, कितने लोग खेती-बाड़ी करते हैं, कितने लोग जो है फैक्ट्रियों में काम करते हैं, कितने लोग बैंकों में काम करते हैं, इस आधार पर हम उन्हें बांटते हैं। उसके बाद शिक्षा के आधार पर हम बांटते हैं कि कितने लोग निरक्षर हैं, कितने लोग साक्षर हैं, कितने लोग पढ़ना जानते हैं, कितने लोग जो है ग्रेजुएट हैं। इसके बाद जीवन प्रत्याशा हम बताते हैं कि एक देश में औसत आयु कितनी है जीने की। तो आपको पता होना चाहिए कि इस समय हमारे देश की जो औसत आयु है, जो जीवन प्रत्याशा है, वो 63 ईयर्स है, यानी कि 63 ईयर्स जो है औसत रूप से एक व्यक्ति जीता है हमारे देश में। इसके अलावा उनके निवास के आधार पर उन्हें बांटना कि कितने लोग ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, कितने लोग शहरी क्षेत्र में रहते हैं। तो इन सब चीज़ों के आधार पे जो लोग, जो जनसंख्या है उसमें लोगों को अगर इन सब चीज़ के आधार पे हम बांटते हैं तो उसे हम, उसको, उसी को हम जनसंख्या संगठन कहते हैं। इस वाले वीडियो में हम लिंग संगठन की बात करेंगे, यानी लिंग के आधार पे किस तरह से जनसंख्या को बांटा जाता है। तो लिंग अनुपात इसका एक बेहतर साधन है जिसमें हम लिंग संगठन को समझाने की कोशिश करते हैं। लिंग अनुपात का मतलब है स्त्री और पुरुषों के बीच के संख्या का अनुपात। जनसंख्या में स्त्री और पुरुषों की संख्या के अनुपात को लिंग अनुपात कहते हैं। तो मान लीजिए लिंग, अगर किसी क्षेत्र में एक हज़ार पुरुष है और नौ सौ तिरालीस स्त्रियां हैं, तो हम कहेंगे कि एक हज़ार पुरुषों पर नौ सौ तिरालीस स्त्रियां, तो ये वहाँ का लिंग अनुपात होगा। अब विश्व में इसे अलग तरीके से निकाला जाता है और भारत में इसे अलग तरीके से निकाला जाता है। विश्व में इसे निकालने का जो फॉर्मूला वो क्या है, पुरुषों की संख्या ऊपर रखी जाती है और स्त्रियों की संख्या नीचे, और उसे डिवाइड करने के बाद उसे इंटू कर दिया जाता है वन थाउजेंड से, क्योंकि एक हज़ार प्रति हज़ार पे हम निकालते हैं। तो यहाँ पे इस, इस हिसाब से हमारी डेफिनेशन क्या बन जाएगी विश्व के आधार पर कि प्रति हज़ार स्त्रियों की संख्या पर पुरुषों की संख्या, यानी कि एक हज़ार स्त्रियां हैं तो फिर पुरुष कितने हैं, एक हज़ार स्त्रियों पे पुरुष कितने हैं। भारत में ठीक उल्टा हो जाता है, स्त्रियों की जनसंख्या ऊपर रखी जाती है और पुरुषों की संख्या नीचे। तो यहाँ पर हमारे यहाँ पे किस तरह से हो जाएगा कि प्रति हज़ार पुरुषों की संख्या पर स्त्रियों की संख्या, इस तरह से हम लिंग अनुपात बताएंगे। तो अगर मान लीजिए ये भारत का ये डेटा है, असली डेटा है दो हज़ार ग्यारह के मुकाबले के हिसाब से, तो हम इसे यहाँ पे किस तरह से पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे प्रति हज़ार पुरुषों पर नौ सौ तिरालीस स्त्रियां, ये भारत का लिंग अनुपात है। अच्छा, अगर विश्व के लिंग अनुपात की हम बात करें तो ये स्त्रियों के प्रतिकूल नजर आ, प्रतिकूल के मतलब है स्त्रियों की संख्या कम नजर आएगी आपको, स्त्रियों के अनुकूल नहीं होगा, यानी कि प्रतिकूल। तो हम क्या देखते हैं, विश्व का जो औसत लिंग अनुपात है वो एक सौ स्त्रियां यानी कि सौ स्त्रियों पर एक सौ दो पुरुष नजर आता है, यानी कि स्त्रियों की संख्या कम है औसत रूप से विश्व की जो लिंग अनुपात है उसमें। आगे देखिए, तो विश्व का अगर उच्चतम लिंग अनुपात की हम बात करें, उच्चतम लिंग अनुपात हम उसे कहेंगे जो स्त्रियों के पक्ष में होगा, जहां स्त्रियां ज़्यादा होंगी वह उसे हम उच्चतम लिंग अनुपात कहेंगे, क्योंकि स्त्रियों की संख्या जो है वो नीचे रखी जाती है विश्व के हिसाब से, नीचे रखी जाती है ना। तो उच्चतम लिंग अनुपात होगा जहाँ पे स्त्रियों की संख्या अधिक होगी। तो आप देखिए विश्व में जो जिस देश का उच्चतम लिंग अनुपात है वो है लेटविया। लेटविया में सबसे ज़्यादा उच्च लिंग अनुपात है, वहाँ एक सौ स्त्रियों पर पिचासी पुरुष है, यानी कि आप देखिए लगभग पंद्रह पुरुषों का जो है वो गैप है। तो एक सौ स्त्री है किसी क्षेत्र में तो वहाँ पे पिचासी पुरुष ही हैं। ये ये जो है लिंग अनुपात सबसे उच्च है। अगर हम निम्नतम लिंग अनुपात की बात करें, निम्नतम लिंग अनुपात में क्या होगा, उल्टा होगा, ठीक, स्त्रियों की संख्या बिल्कुल कम होगी और पुरुषों की संख्या ज़्यादा होगी। तो ऐसा वाला, ऐसा जो देश है वो है यूएई, यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरेट्स, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है, जो जहाँ जिसके जिसमें जो जिसके अंदर दुबई भी है। तो आप देखिए कि विश्व में जो निम्नतम लिंग अनुपात है वो यूएई का है और यहाँ पर एक सौ स्त्रियों पर तीन सौ ग्यारह पुरुष। तो आप देखिए कितना, लगभग दो सौ ग्यारह पुरुष एक्सेस है वहाँ पे एक हज़ार एक सौ स्त्रियों पर। तो आप देखिए कितना ज़्यादा गैप है। तो ये न्यूनतम लिंग अनुपात है। यूनाइटेड नेशन के अनुसार <clears throat> एक सौ उनतालीस देशों में लिंग अनुपात स्त्रियों के अनुकूल है, यानी कि उन एक सौ उनतीस देश ऐसे हैं जहां पर स्त्रियों की संख्या ज़्यादा है किसके मुकाबले, पुरुषों के मुकाबले। और बहत्तर देश ऐसे हैं जहां पर जो लिंग अनुपात है वो स्त्रियों के प्रतिकूल है, यानी कि बहत्तर देश ऐसे हैं जहां पर स्त्रियों की संख्या कम है। ठीक है, भारत का जो लिंग अनुपात मैंने आपको बता दिया है कि एक हज़ार पुरुषों पर नौ सौ तिरालीस स्त्रियां हैं, स्त्रियां नौ सौ तिरालीस, पुरुष एक हज़ार, ये भारत का लिंग अनुपात है। भारत में जो सबसे अच्छा, भारत के अगर अंदर की मैं बात करूं तो भारत का जो, भारत के अंदर जो सबसे अच्छा लिंग अनुपात का जो राज्य है वो केरल है, और सबसे जो प्रतिकूल जो लिंग अनुपात है वो किसका है, हरियाणा का है। ठीक है, अच्छा, यूरोप रू यूरोप और रूस की अगर हम बात करें तो वहाँ पे पुरुषों की संख्या इसलिए कम है क्योंकि वहाँ पे जो लिंग अनुपात है वो स्त्रियों के पक्ष में है। तो इसके कुछ कारण हो सकते हैं। एक तो ये कि वहाँ पे स्त्रियों की जो दशा है वो अच्छी है, ठीक है, वहाँ सम्मान भी दिया जाता है, और दूसरा कारण ये हो सकता है पुरुषों की संख्या कम होने का कि वहाँ पहले के समय भूतकाल में यानी कि पिछले समय में जो है युद्ध बहुत सारे लड़े गए हैं और प्रवास बहुत ज़्यादा हुआ है। जो पुरुष हैं वो काम की खोज में इधर से उधर गए हैं। कॉलोनी के समय जब पूरा साम्राज्यवाद हुआ करता था तो आपको पता पूरी दुनिया भर में सेनाएं जाती थी, तो उसमें पुरुष ज़्यादातर जाते थे और युद्ध वगैरह में वो मारे गए, इसलिए वहाँ पे पुरुषों की संख्या कम है और स्त्रियों की संख्या ज़्यादा है। और क्या कारण हो सकते हैं स्त्रियों की संख्या कम होने के? जब भारत जैसे देश में जहाँ जहाँ कम है, जैसे भारत के भारत में भी स्त्रियों की संख्या कम है, तो आप जानते हैं कि स्त्री भ्रूण हत्या जो है जो प्रेगनेंसी के समय ही जो है वो बच्चियों को जो है मार दिया जाता है। इसी तरह से इशू शिशु स्त्री जो है वो हत्या हो जाती है। स्त्रियों के प्रति घरेलू हिंसा का बहुत चलन है, तो इस वजह से जो स्त्रियों की संख्या बहुत कम है। इसके अलावा आप कह सकते हैं स्त्रियों की जो सामाजिक और आर्थिक स्थिति है वो भी बहुत निम्न है, और इस वजह से हम देखते हैं कि इन सभी देशों में जहाँ पे स्त्रियों की जो जनसंख्या कम है, जो लिंग अनुपात है वो कम है, लिंग अनुपात स्त्रियों के प्रतिकूल है, वो इनके ये मुख्य कारण हो सकते हैं। आगे की वीडियो में हम आयु संरचना के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि आयु के हिसाब से किस तरह से हम बांट सकते हैं जनसंख्या को, और गांव और शहर के यानी कि निवास के आधार पर कैसे बांट सकते हैं, साक्षरता के हिसाब से कैसे बांट सकते हैं। तो वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, बारहवीं क्लास के बच्चों तक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। मेरा नाम है SonuNigam.